आप देख रहे हैं अपना अरर्या न्यूज एक नजर हर ख़बर न्यूज देखने से पहले सस्क्राइब अवस्ट कर ले किस तरह का एक्जाम चल रहा है अर्या कलेज में परसासन के तरफ से मेट्शिक का एक्जाम चल रहा है जो 21 से लेकर के जो हैं नहीं किस नहीं 17 से लेकर के 24 तक है तो उसके लिए हम लोग प्लेस दे दिए हैं यहां पर मुल्यांकन चल रहा है थाट पाट का रडिया जिला और किसन गंजिला दो जले की कोपी आँ हैं यहां पर लगबग सारे साथ हजार स्टूडेंट है साथ हजार स्टूडेंट का चार पेपर पांच पेपर करके होता है सब्सक्राइब पूरे जिले का हमारे यहां दे दिया है पूरे जिले के जितने भी कॉलेजेज हैं साइंस आर्ट्स सब सब्सब्जेक्ट में जैसे फिजिस, केमेस्टी, बोटनी, जुलोजी चार हो गया साइंस में उधर हो गया जोगरफी, होम साइंस और साइकोलोजी साइस सब्सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल हो रहा है तो एक प्रोग्राम हम लोग यह एकजाम लेना था एक मेहना पहले ही तो उसमें फोकानिया का एकजाम चल लहा था और साथ ही साथ यह निर्देश था कि यह लेना है जो है छात्र का संका चुनाओं होना है और कोई एक एकजाम जो है ने चल लहा था जिसके चलते हम लोगों ने डेट को बढ़ा दिया और सब कॉलेज को इन्फॉर्मेशन दे तो यह प्रैक्टिकल एकजाम अब हो रहा है जिसमें यह प्रैक्टिकल एक दिन हो चुका है यह 22 तक यह एकजाम चलेगा तो वो सब कॉलेज को अपना बता दिया गया है और प्रोग्राम बना दिया गया है रूटीन बना दिया है उसके अनुसार बच्चे आते हैं वो एक एक्जाम देते हैं यह एक्जाम कल ही से था तो एडिमिस्टेशन से डी-एम साहिब से जो है नाम को खबर मिली कि आपके यहां मैट्री का दिया है बिहार बोटका है वो एक्जाम तो किसी कीमत पर टल नहीं सकता है उसको लेना है और हर्टाल भी चलना है उसमें आपको संभावना है तो उसके लिए आप क्या किजेगा ता हम उनको कहा कि हम इसको पस्पोंड कर देते हैं बाद में लेंगे एक्जाम तो फिर वो बोले कि नहीं नहीं देखे लरके को चुके एक मेहना पहले का था प्रोग्राम सबको मालूम हो गया है दो बार तिन बार वो लोग घूम केख चला गिया है फिर जो दे देते हैं और यह बीनेम्यू का एक्जाम है पुर्णिया इनुवर्सिटी का नहीं तो बीनेम्यू वाला मध्यपुरा बला लेगा तो बच्चे को और परिसानी होगी डीम साहिब हम से बले परसनली के आप जाकर के नौ बजे वहां दे में एड़्जस्ट किये और डीम साहिब को हम खबर किये तो बोले कि हम तो चार्ज दे के आगए हैं यह पहले वाले डीम साहिब तो आप जो है ने एडीम साहिब को हम चार्ज दे दिये हैं उन से बात कर लेजे एडीम साहिब से बात भी तो बोले कि सर जो है ना आप किसी सरसे उसको ले लिजिए ने तो बच्चे को परिशानी होगी फिर एस डियो साहब को हमका मेडम बताई इस सिच्वेसन में मैं क्या करूं बुला कि ने सर आप जो है ना अपने विवेक से एक्जाम ले लिजिए बच्चे को परिशानी नहीं हो आपको जो सहयोग की जवरत वह हम लोग सहयोग करेंगे तो मेडम भी आई थी कल देखे गई एडियम साहब भी आई थे बुलेकिन है बहुत अच्छा जो राजिस्ट्रेशन चल रहा है भी तो कब तक इसका डेट यह 22 दो तक 22 फेबरेरी तक कल एक मेल आया 22 फेबरेरी तक बढ़ा जिया है पहले यह 18 रही तक था और मेरे यहां प्रोब्लेम नहीं है 16-43 लड़का आठ्ट में था उसमें जो है जो है 14 सारे 14 सा लगभग हो गया है एक सब 25 लड़का जो है माइग्रेशन यहां से लेही के ने गया है तो वो तो अपने कहां है 25-30 लड़का मेरे हैं ऐसा है जो दूसरे जगह से टास्फर हो करके आए हैं तो वो जो खोल रहा है तो उसका पुराने जगह पे हो रहा है तो उसको हम लोग जो है ना कह दिये हैं कि घबराओ नहीं हम लोग कलेक्ट कर लेंगे इन्वर्सिटी से जाके उसा एक बाद बताए रेजिस्टेशन करने के लिए जो डॉक्मेंट ह लेसे क् erste मैं उसको लगवभी वाई जिसको अधना कर लेकुझ इसको अगर उसका फोटो कॉपी है तो हम लोग लोग निकाल करके लगा करके लेदे हैं कोई परिशानी बच्चे को नहीं हो हम यह नहीं कहते हैं कि तुम उसको माइगरेशन उन्वर्सिटी का और सबका यह है कि रड़िश्टेशन उसका हो जाए रड़िश्टेशन के लिए जो तिन-चार देखना पड़ रहा है तो यह किस तरह का मतलब किस तरह से हैंडल कर रहा है बहुत परिशानी एक इनवर्सिटी का एकजाम चल ही रहा है कि दूसरे का प्रोग्राम आ जाता है और थियोरी प्रैक्टिकल मुल्यांकन सब का अर्या कालेज आप लोग का कहिए कि सयोग है पूरे एकजाम का सेंटर होता है ठीवी प्रैक्टिकल तो पूरे जीले का हो जाता है और मुल्यांकन भी जो है नहीं हम लोग टालते हैं उसके अतिरिक बिहार सरकार का जो है जैसे इंटर का एकजाम हम लोग लिए मेट्री का एकजाम चल नहां है फिर इंटर का जहना पचीज से लिए है पचीज से उसका इबले संदिर यह समाप्त होगा 22 25 पिर उसका करना है उन्षार पीजी का सुने मैं कि पीजी का चालू होने वाला है यहां पे क्लास तो यह कभ कैसे इस्टार्ट होगा पीजी का हम पूर्णिया में थे पीजी चली ही रहा था यहां जब आ है तो लिए हम प्रियास रद थे बिहार सरकार को भी लिखे गवर्णर को भी मेले साहिब से जो है ना उसको प्रोपोज़त दिलाए उसके बाद विधान सभाह में वो लोग को सचन भी किया मेले साहिब तो पीजी का यहां पर हो गया है और इस पेसली छे तारिक को जल जीवर हर्ज क्याली प्रोग्राम में जो नितिस जी आये थे उन्होंने घुसना कर दिया कि ने पीजी की पढ़ाई यहां इस सत्र से मदब जुलाई से होगा और जाने के बाद एक लेटर विहार सरकार से हम लों को आ गया कि आपके यहां पीजी की पढ़ाई के लिए जो हैं बिहार सरक स्टाप का हम लोग प्रोपोजल बना करके दे दिये हैं और यह जल्दी स्विक्रित हो जाएगा 240 स्टाप का हम लों को आप कोई परेशा नहीं नहीं पुर्णिया इंवर्सिटी को थोड़ी परेशा नहीं है पुर्णिया इंवर्सिटी जो खुली यहां पे प्रोपोजल यह लोग बना के दे रहे हैं विहार सरकार को हमको पोस्ट दिजिए हमको डिपार्टमेंट को सेंक्शन करा यह कर दिजिए और विहार सरकार हम लोग दिया कि आपकी हाँ डिपार्टमेंट सेंक्शन हो चुका है आप प्रोपोजल बना के दिजिए आपको पोस्ट दे दिया तो क्या उम्मीद लगता है कितना दिन लग सकता है यह प्रोपोजन तो भी हार सरकार के इस में हमको लगता है इस बजट में वो कर लेंगे और हमको जो है न लिखित जो है न भीसी साहिब में सी महदे भी उस दिन आये थे एकैडमी कॉंसिल का मीटिंग हो करके यह यहां पर दे दिया है हम लोग को सुकृति दे दिया है जून जुलाई में जो एजमिशन होगा वो पूर्णिया काले या रडिया काले में सभी 24 दिन अच्छा सर रडिया को जो रेगुलर स्टुडेंट है वो कब से क्लास करें क्यों कि यहां पर मैक्सिमम एक्जाम होता है तो उसके लिए क्या बोलना चाहेंगे अब एक्जाम जैसे अभी जो इंटरमेट्रिक का है उसमें हम लोग रिस्क नहीं ले रहे हैं इसलिए वो तीन तारिक से चौबिस तारिक तक किलास सस्पेंट करती है चुकि यह गवर्मेंट क को जो हरताल कर रहे हैं यह आप लोग सही हो कि दिए तो इसके तिहाद कि यहां पर कोई भागदर नहीं मिले हम लोग किलास सस्पेंट तीन से चौबिस ता कर दिये हैं यह एक मेहना फिबररी मेरा जो हैना डिस्टरबर हा किलास के लिए मार्च से उसके बाद जो हैना कोई कि एक्जाम नहीं है और अगर कोई एक्जाम होगा भी तो फिर डे भी लॉंग हो जाएगा हम लोग साथ से साहे नौ बुजे तक थियूरी का कर देंगे मतलब क्लास का कर देंगे उसके बाद एक्जाम का अगर आएगा तो अच्छा सर और यह बोल ले थे कि रेगुलर जो कि धिस टीकर के गिंश घरी करके रिया थेत है शुकार नहीं है आप से बातचित करके यह कोलीज के बोड़े मेन जाने तो अपका नाम क्या है डोक्टर में Spotify कि अब दनई है अपना और्या न्यूज्ज एक नज़र हर खबर झाल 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 झाल